Hello friends, welcome back to the my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ organza fabric पे पफ स्लीव कैसे बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी पफ स्लीव्स बनेगी। यहाँ पर देखिए स्लीव्स की कटिंग मैंने ऑलरेडी कट कर ली है। यहाँ पर स्लीव का शेप भी ले लिया है साइड में आर्म होल की तरफ में। और नॉर्मली जो है हम स्लीव का जो हमारी चौड़ाई होती है, स्लीव हम कट करते हैं, आर्म होल जितना हम स्लीव में लेते हैं, उससे मैंने यहाँ पर फाइव इंचेस दोनों साइड में, स्लीव स्लीव में भी फ्रंट और बैक पैनल होता है, उसमें दोनों साइड में फाइव इंच फ्रंट में, फाइव इंच बैक में, दोनों साइड में मैंने यहाँ पर फाइव फाइव इंच एक्स्ट्रा ली। That means कि पूरी स्लीव की जो हमारी आर्म होल होती है, आर्म होल के अकॉर्डिंग मैंने टेन इंचेस इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। आपको ये दिख भी रहा होगा, मैंने काफ़ी लॉन्ग फैब्रिक लिया है। और यहाँ पर मैंने सेंटर कट ऑलरेडी लगा दिया है। सेंटर से ही हम प्लेट डालना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी का मैं आपको बताती हूँ, ये हमारा सेंटर है स्लीव का। स्लीव की जो प्लेट्स हम डालेंगे वो हम सेंटर की तरफ डालेंगे ऊपर की ओर। ये हमारा अगर सीधा फैब्रिक है आपका ये, तो सीधे फैब्रिक में ऊपर की ओर प्लेट्स होनी चाहिए। इस तरह से हाफ हाफ इंच की प्लेट्स हमें क्रिएट करनी है। बहुत ही ब्यूटीफुली ये बन जाएगा। और जितना हमारा आर्म होल है, जितना फैब्रिक आपने आर्म होल के से जितना भी एक्स्ट्रा लिया है ये फैब्रिक, उतनी हमें ये प्लेट्स एक्स्ट्रा डालनी है। और ये देखिए, फिर उसके बाद हमें ये आर्म होल मेजरिंग कर लेनी है कि जितना हमारा आर्म होल है एटलीस्ट उतनी हमारी ये प्लेट्स हो जानी चाहिए। तो मैंने जो फाइव फाइव इंच ली थी उसमें यहाँ पर सिक्स प्लेट्स डली हैं वन साइड में, और अब अनदर साइड में भी मैं ऐसे ही डालूंगी सेंटर से। ये देखिए, ये देखिए half inch, half half inch fold करना, that means कि लगभग लगभग वन इंच फैब्रिक हमारा प्लेट में इंसर्ट होता है, क्योंकि जब हम फोल्ड करते हैं तो वो डबल फैब्रिक फोल्ड होता है, तो one one inch fabric fold होता है। तो अब जितनी हा, हाफ साइड में जितनी हमारी प्लेट्स बनी है उतनी ही प्लेट्स हमें अनदर हाफ में भी बनानी है। उस साइड में हमारी सिक्स प्लेट्स बनी हैं तो इस साइड में भी सिक्स बनानी है, उधर फाइव बनी है तो इधर भी फाइव बनानी है, उतनी ही प्लेट्स हमें यहाँ पर बनानी है। मेरे यहाँ पर दोनों साइड में फाइव फाइव प्लेट्स बनी हैं, फाइव इंचेस मैंने एक्स्ट्रा लिया था, तो दोनों साइड में फाइव फाइव बनी है। ये देखिए, बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये फ्रिल क्रिएट हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये फ्रिल क्रिएट हो गया है। अगर आपको फ्रिल वाली स्लीव बनानी हो तो आप इस तरह से फ्रिल क्रिएट करके डायरेक्ट अपने ब्लाउज़ में अटैच कर सकते हैं और साइड्स में आप पीको कर सकते हैं। तो इस तरह से ये फ्रिल जैसा क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पर नीचे बॉटम की साइड में भी जहाँ से हमने प्लेट्स डाली हैं वहाँ से बॉटम की साइड में भी सेम पैटर्न हमें करना है। ये देखिए, सेम प्लेस पे करना है, इधर उधर फैब्रिक को टर्न नहीं करना है। नीचे की साइड में जिस साइड से हम स्लीव की गोलाई लेते हैं वहाँ पे भी इसी चौड़ाई में हमें प्लेट्स को हाफ हाफ इंच की प्लेट्स को दोनों डायरेक्शन में करते हुए डालना है। ध्यान रहे डायरेक्शन हमारा सेंटर की तरफ आना चाहिए। बहुत ही ब्यूटीफुल पफ स्लीव बनेगी ये। ये देखिए, इस तरह से डायरेक्शन जो है हमारा वो सेंटर की साइड में होना चाहिए। इस तरह से देखिए, अब ये दूसरी साइड में मैं डाल रही हूँ। सॉरी फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमने सारी प्लेट्स डाल ली। अब मैं आपको शो करती हूँ। ये देखिए, इस तरह से पफ के लिए हमने स्लीव सारी प्लेट्स डाल ली हैं। अब इसका पफ देखिए कितना ब्यूटीफुल आएगा। अब इसे हम इस तरह से टॉप की साइड में पुल कर लेंगे। जब हम इसे पुल करेंगे तो ये देखिए इसका पफ कितना ब्यूटीफुल सा ये पफ क्रिएट हुआ है, बिल्कुल बलून जैसा क्रिएट हो गया है। अब इसमें जिस साइड में हमें इसे हम वापस ऐसे स्ट्रेट कर लेते हैं। अभी क्योंकि फाइनल स्टिचिंग के बाद जब हम इसे अटैच कर देंगे अपने ड्रेस के साथ, उसके बाद हम इसका इसे पुल कर लेंगे बीच से फैब्रिक्स को, तो इसका पफ बहुत अच्छा बनेगा। अब अब यहाँ पर फिनिशिंग के लिए यहाँ नीचे की साइड में मैं सैटिन फैब्रिक यूज़ करूँगी और नीचे की साइड में इसे फिनिशिंग दूँगी। ये देखिए, नीचे की फिनिशिंग के लिए मैंने इस तरह की लंबी स्ट्रिप ले ली है और यहाँ जिस साइड से हम स्लीव की गोलाई देते हैं, ये सीधा फैब्रिक रखते हुए हम यहाँ पर इस स्ट्रिप को ऐसे स्टिच करेंगे पूरे में। ये देखिए, इस तरह से हम इसे पूरे में स्टिच कर लेंगे।
जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो उसे कट कर लेंगे। अब हम इसे पलट देंगे उल्टी साइड में और ये हमारे सैटन वाले फैब्रिक को, स्टिचिंग वाला जो फैब्रिक है उसे सैटन वाले फैब्रिक की साइड करते हुए, सैटन वाले फैब्रिक को टू फोल्ड करते हुए एक पाइपिंग जैसा लुक क्रिएट करेंगे यहाँ पर हम। देखिए ये कुछ इस तरह से पाइपिंग जैसा लुक क्रिएट हो जाएगा। इस तरह से पाइपिंग जैसा लुक क्रिएट करके हम सैटन वाले फैब्रिक को फोल्ड करके यहाँ फाइनल स्टिचिंग करेंगे। इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे और स्टिचिंग करते जाएंगे। इस तरह से हमारे स्लीव में जो है फिनिशिंग आ जाएगी। यहाँ स्लीव में हम लाइनिंग नहीं लगा रहे हैं, इसलिए हमने सिर्फ organza fabric का यूज़ किया है और नीचे की फिनिशिंग के लिए पाइपिंग लगा दी है सैटन फैब्रिक की। अगर आप लाइनिंग लगा रहे हो तो आप लाइनिंग का भी साथ में यूज़ कर लें। इस तरह से देखिए बहुत ही आसानी से हमारी पफ स्लीव बनकर रेडी हो जाएगी। अब मैं आपको इसका लुक शो करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्लीव का लुक है हमारा। ये स्लीव की गोलाई होगी जहाँ हमने पाइपिंग अटैच की है और जब हम इसे, जो भी हमने ये प्लेट्स जितनी भी डाली हैं उन प्लेट्स को जब हम ओपन करेंगे, स्पेशली organza नेट के फैब्रिक में, टिश्यू फैब्रिक में, इन फैब्रिक में इसका लुक बहुत अच्छा आता है। और अगर आप सॉफ्ट फैब्रिक में बनाना चाहते हैं तो आपको लाइनिंग वाला पार्ट थोड़ा हार्ड लेना होगा, जो कि वॉश करने पे सॉफ्ट ना हो, वैसे का वैसे ही रहे, तो भी उस फैब्रिक पे भी आप बहुत अच्छी बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए ये पूरा पफ यहाँ पर इस तरह से बहुत ही अच्छे से स्लीव के ऊपर ही रहने वाला है। ये शॉर्ट स्लीव है तो यहाँ पर शोल्डर के पास ही ये पूरा पफ इस तरह से रहेगा और जो हमारी ड्रेस है वो बहुत ही ब्यूटीफुल फेरी लुक वाली ड्रेस बनकर रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी आपको ये पफ स्लीव की वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस स्लीव का फाइनल लुक मैं आपको ड्रेस के साथ नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर प्रोवाइड करूँगी। तो अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट डिज़ाइनर वीडियो में। Thanks for watching friends.